हाई अब्रीकुन फिरसे एक नीम टेसिंग विडियम आप सबको स्वागत है तो दोसे इस वीडियो का माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों गर आप एक पीएप मेंबर हैं तो दोसे वीडियो आपके लिए काफे एलपूल काफनेज वालोगा या तो फिर अगर आप अपना पीएप एकोल में लोगिन होना के कोसिस कर रहे हैं तो आप अपना पीएप एकोल में लोगिन नहीं हो पा रहे हैं या तो फिर अपना पीएप का पासवर फोगेट करना चाहा रहे हैं तो भी नहीं हो पा रहे हैं तो इस वीडियों में आपको complete जनकारी देने वालों किस पकार से आप अपना PFA कोन अधार कोईस अपडेट करवा सकते हैं, इसका क्या latest process है, कहां से हो सकता है, इस वीडियों में आपको complete जनकारी देने वालों, तो चलिए वीडियों सुरू करते हैं, फटड़ा फट जान ले दोसरा सो यहां पर online तरीका से आप उमंग एप या तो फिर उमंग का जो अफ्सेल वेबसार है, वहां से भी दोसों आप अपना PFA कोन अधार कोईस अपडेट करवा सकते हैं, ठीक है, इसके लावा सो और मैं यहां पर तरीका के बात करता हूँ, दोसों कुछ समय पहले नजर आ जाता है था, वहां से भी आधार को ऐसे अपडेट कर सकते हैं, लेकिन दूसरा फिलहाल यतने भी वेपो का portal था, जहां से आधार को ऐसे किया जाता था, सब का सब बंद पढ़ा हुआ, ठीक है, अभी present है उससों दो ही option है, आप अपना company से, जो 100% यहां पर हो करने वाला section पर मैं आपको ले आया हूँ, ताकि मैं आपको 100% कर सका हूँ, आपको proof भी दिखा सका हूँ, ठीक है, यहां पर जो जब password भूल जाता है, अपना PF account का, तो उससे यहां पर forget करने वाला section माता है, यहां से easy भी में अपना password कर सकते हैं, जब आपको PF account के साथ अध is not linked with अधार, ठीक है, यहां पर साब साब बता दिया जा रहा है, जो भी आपने UN number club किया है, वो अधार card के साथ लिंक नहीं है, जिसके वज़े साब का password भी forget नहीं होगा, ठीक है, अब आगे हैं यहां पर बता जा रहा है, first member has to link his her अधार, ठीक है, पहले सबसे पहले आप UN number के साथ, आप अपना PF account के साथ अधार के वैसे update करें, कहां सोगा, वो यहां पर देख सकते हैं, with UN measure आता होगा, throw, throw मतला किसके दुआरा होगा, वो देख सकते है, his her employer, साब साब यहां पर लिखा हुआ है, आपका employer, ठीक है, तो जो भी आपका company, जो भी आपका ठीकदार, जो भी आपका employer, जो भी आपका ठीकता है, उसके दुआ रहे हैं, अपना PF account में अधार को ऐसे update करवा सकते हैं, ठीक है, जैसे कि मैंने आपको proof दिखाया हूँ, यह पहला तरीका है, ठीक है, जो भी आपका company, जो भी आपका ठीकता होगा, उसके पास आपको जाना है, और उ जो भी आपका phone में जाए, प्लेश्ट्र आपको search करना, उमंक एब, उसके दुआ आपका application आपका application आपको किजिए, उससे don't कीजिए, उपन करके भी आपकर सकते हैं, यह तो फिस दुआ कोई भी search बाइब में आ जाए, search बाए आने के बास तो यहाँ आपको search करना है, उमं राखना है लेकिन यहां पर आधार सीडेट करना है इसके बास हो जाने के बास आपके पास इस पकर से पेज आ जाता है ठीक है अब दुबारा सबको नीचे आना है जब नीचे आएगा यहां पर आपके पास एक के वाइसे वोला सर्विस अपके पास नदर आता होगा, ठीक है, एक के वाइसे वोला सर्विस में आ जाना है, उसके वाइसे वोला सर्विस में आ जाना है, उसके वाइसे यहाँ आपके पास नदर आता हो, अधार सीटिंग ठीक है, अधार सीटिंग पर क्लिक करना है, जै तो इजी में मैंने आपको बताया हूँ किस पकर सब मोबाइल फोन से ही उमंग अप्लिकेशन के माधियम से आप अपना पीएफ एकॉन में अधार के वैसे आउनलाइन तरीका से अपडेट करेंगे ठीक है मैंने आपको complete process वीडियो में आपको बता चुका हूँ ठीक है अगर आपको अच्छा लगा हूँ अभी तेक वीडियो को लाइक नहीं कियोंगे तो फटा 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 लाइक कीजिए चैनल पर नए हैसे प्रसुली पाना चाहते तो वीडियो को निचे देखिए सब्सक्राइब को बेटर मिलता है इस आपको क्लिक कर देना है बेल घंट